नमस्कार, Aaryaa News देख रहे हैं आप, मैं हूँ आपके साथ विपुल पांडे। नोएडा प्राधिकरण नोएडा को स्वच्छता सर्वेक्षण में नंबर वन बनाने की कोशिशों में जुटा हुआ है। दरअसल अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर 8 मार्च को नोएडा में पिंक मैराथन का आयोजन होगा। इस पिंक मैराथन का आयोजन सुबह सात बजे से लेकर 10 बजे तक सेक्टर 21 के मौजूद स्टेडियम में होगा। इस मैराथन में अलग-अलग कैटेगरी में पहला स्थान पाने वाले को ग्यारह हजार का इनाम भी दिया जाएगा। आपको जानकारी के लिए बता दें कि नोएडा अथॉरिटी की सीईओ रितु माहेश्वरी ने ये जानकारी दी है कि मैराथन में सिर्फ नोएडा की महिलाएँ ही शामिल हो सकती हैं। तो जीतने वाले को ग्यारह हजार का इनाम भी दिया जाएगा। कोरोना वैक्सीनेशन के बाद लाभार्थियों को कोरोना वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट दिया जाता है। इन सर्टिफिकेट्स पर पीएम मोदी की तस्वीर को लेकर चुनाव आयोग ने स्वास्थ्य मंत्रालय को आदेश दिए हैं कि वो विधानसभा चुनाव के मुहाने पर खड़े राज्यों से इन तस्वीरों को हटा दें। पाँच राज्यों में होने वाले चुनाव की तारीखों के ऐलान के बाद चुनाव आयोग ने चुनाव प्रचार को लेकर सख्ती बढ़ा दी है। चुनाव आयोग ने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय से जिन राज्यों में चुनाव होने हैं वहाँ कोरोना वैक्सीन के सर्टिफिकेट्स से पीएम मोदी की तस्वीर हटाने के लिए कहा है। केरल, पुडुचेरी, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल और असम में होने वाले विधानसभा चुनाव के मद्देनजर चुनाव आयोग ने यह फैसला लिया है कि 27 मार्च से 29 अप्रैल के बीच इन राज्यों में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। जिस तरीके से आपको बता दें कि चुनाव को देखते हुए आपको बताते चले कि पीएम मोदी के फोटो को हटाने की बात चुनाव आयोग ने कही है। बढ़ते अगली खबर की ओर, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद दो दिन के एमपी दौरे पर हैं। इस दौरान वो दमोह भी जाएँगे। राष्ट्रपति 6 और 7 मार्च को मध्य प्रदेश के दो दिवसीय प्रवास के दौरान जबलपुर और दमोह में विभिन्न कार्यक्रमों में शामिल होंगे। जबलपुर में वो न्यायिक अकादमियों से डायरेक्टर्स रिट्रीट कार्यक्रम के उद्घाटन सत्र को संबोधित भी करेंगे और शाम को मां नर्मदा की महाआरती कार्यक्रम में शामिल होंगे। राष्ट्रपति आपको बता दें कि नर्मदा महाआरती में शामिल होने वाले रामनाथ कोविंद पहले राष्ट्रपति भी होंगे। तो वहीं रविवार को दमोह के सिंग्रामपुर में वो रानी दुर्गावती की प्रतिमा पर पुष्पांजलि अर्पित करेंगे और जनजातीय सम्मेलन में भाग भी लेंगे।
बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। राहुल गांधी ने किसानों के समर्थन में केंद्र सरकार को निशाना बनाते हुए एक ट्वीट शेयर किया, जिसमें वो कह रहे हैं कि देश की सीमा पर जान बिछाते हैं, जिनके बेटे उनके लिए किले बिछाई हैं। दिल्ली की सीमा पर अन्नदाता मांगे अधिकार, सरकार करे अत्याचार। ये ट्वीट थोड़ी देर पहले ही राहुल गांधी ने सोशल मीडिया पर शेयर किया, जिसमें किसान आंदोलन को लेकर केंद्र सरकार पर निशाना साधते नजर आ रहे हैं। बता दें कि लगातार जिस तरीके से कृषि कानून के विरोध में किसान सड़कों पर हैं, तो आपको बताते चले कि किसानों के समर्थन में लगातार जो विपक्षी पार्टी है वो किसानों के साथ है। राहुल गांधी ने ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने लिखा है कि देश की सीमा पर जान बिछाते हैं जिनके बेटे, उनके लिए कीले बिछाई जाती हैं दिल्ली की सीमा पर। अन्नदाता मांगे अधिकार, सरकार करे अत्याचार, हैशटैग फार्मर प्रोटेस्ट के नाम से उन्होंने एक ट्वीट किया है। दस बजकर छह मिनट पर उन्होंने ये ट्वीट किया, जिसका आपको बता दें कि तेजी से लोग रिएक्शन दे रहे हैं। यूपी के डिप्टी सीएम और शिक्षा मंत्री दिनेश शर्मा की ने कहा है कि यूपी बोर्ड परीक्षा पारदर्शी नकल विहीन कराई जाएगी। इसके लिए तैयारी सरकार ने अभी से शुरू कर दी है। उनके मुताबिक सरकार की कोशिश है कि इस बार भी सीसीटीवी और वॉइस रिकॉर्डर परीक्षा में लगेंगे। इस तरीके से आपको बताते चले कि नकल विहीन परीक्षा के लिए इससे पहले भी सीसीटीवी कैमरे की निगरानी में परीक्षा हुई थी। परीक्षाएं पारदर्शी होंगी और ये परीक्षाएं जो हैं नकल विहीन परीक्षाएं होंगी। खुद इस बात को डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा ने कही है। बता जहां एक तरफ आज किसान चक्का जाम करेंगे, तो वहीं दूसरी तरफ नरेश टिकैत भी लगातार केंद्र सरकार से सवाल कर रहे हैं। मुजफ्फरनगर में भाकियू के सुप्रीमो नरेश टिकैत ने केंद्र सरकार पर जमकर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि जब तक कृषि कानून वापस नहीं होता तब तक आंदोलन जारी रहेगा। नरेश टिकैत ने यह भी कहा कि सरकार किसानों से बातचीत नहीं करना चाहती। लगातार आपको बताते चले कि किसान अपनी मांगों को लेकर सड़कों पर डटे हुए हैं। सौ दिन पूरे हो चुके, आज 101 दिन हो गए।